नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, दोस्तों अगर आप लोग भी एक पीएफ मेंबर है तो आप लोगों को किन किन बातों को ध्यान में रखना है जिससे कि आपका पीएफ का पैसा जब आप नौकरी छोड़ के पीएफ का फुल फाइनल विड्रॉवल करें तो आसानी से आपका पीएफ का पैसा विड्रॉवल हो जाए, या आप लोग एडवांस के रूप में पीएफ का पैसा अगर विड्रॉवल करते हैं तो आसानी से आपका पीएफ का पैसा विड्रॉवल हो जाए, किसी प्रकार के दिक्कत का सामना आप लोगों को ना करना पड़े। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन के बटन दबाकर ऑन जरूर कर ले, ताकि दोस्तों जब भी हम EPFO से रिलेटेड कोई नया वीडियो अपने चैनल पर पोस्ट करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि आप लोग आधा अधूरा वीडियो भी देख लेते हैं फिर उसके बाद कमेंट करते हैं। क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो में आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोगों की गलती की वजह से आपका पीएफ का पैसा फंस सकता है, तो ये गलती आप लोगों को नहीं करना है। अगर दोस्तों आप लोग पहली बार किसी कंपनी में काम पे लगते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले ये पता कर लेना है कि आपकी कंपनी में पीएफ जमा होता है या नहीं होता है, आपकी कंपनी जो है पीएफ में रजिस्टर है या नहीं है। ये बात जब आप कंपनी में ज्वाइन करने के लिए जाते हैं, कंपनी में भर्ती होने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पे कंपनी द्वारा आपको बता भी दिया जाता है कि आपको पीएफ काटने के बाद इतना सैलरी मिलेगा। जब आपको पता चल जाता है कि आपकी कंपनी पीएफ करता है और आपका वहाँ पे ज्वाइनिंग हो जाता है तो आप लोग वहाँ पे फॉर्म इलेवन आप लोग को ज़रूर भरना है। हालांकि दोस्तों ये फॉर्म इलेवन जो है कंपनी खुद ही भर देता है, बहुत सारी कंपनियां जो है आपसे साइन करवा लेती है और ख़ुद भर देती है, और बहुत सारी कंपनियां आपको देती है कि आप इसको भरिए खुद ही। अगर आप खुद भर रहे हैं तो आप लोग को सही डिटेल भरना है, अगर आपकी कंपनी भर रहा है तो आपको उनको कह दीजिएगा कि आप इसमें बिल्कुल सही डिटेल डालिएगा ताकि हमें आगे परेशानी का सामना ना करना पड़े। अगर दोस्तों आप पहली बार किसी कंपनी में काम पर लगते हैं तो कंपनी आपको एक UAN नंबर देती है, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर देती है। उस UAN नंबर को यूनिवर्सल पोर्टल पे आ जाना है आपको और यहाँ पे आपको एक्टिवेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले आप लोग को UAN नंबर को एक्टिवेट कर लेना है। एक्टिवेट करने से दोस्तों आप लोग uanportal पे लॉगिन हो सकते हैं, आपके UAN नंबर का एक पासवर्ड मिल जाएगा और उस पासवर्ड के साथ आप अपने uanportal पे लॉगिन कर सकते हैं और साथ ही आप अपना पासबुक भी चेक कर सकते हैं कि आपकी कंपनी पीएफ जमा कर रही है या नहीं कर रही है। जब दोस्तों आप uanportal पे लॉगिन कर लेते हैं अपने UAN और पासवर्ड के साथ, तो सबसे पहले आप लोग को चेक करना है कि आपका आधार आपके UAN के साथ लिंक है या नहीं है, आपका बैंक केवाईसी जो है वो कंप्लीट है या नहीं है, आपका मोबाइल नंबर ऐड है या नहीं है, ये आप लोग को तुरंत ही पता कर। अगर दोस्तों इसमें से कोई भी चीज़ आपके UAN में अपडेट नहीं है तो तुरंत ही अपनी कंपनी से कहकर इसको अपडेट करवा लीजिएगा। और दोस्तों आपको एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आपके पीएफ अकाउंट में डिटेल वही होना चाहिए जो आपके आधार कार्ड में है। आधार कार्ड का डिटेल ही आपके पीएफ अकाउंट में होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे पीएफ का पैसा निकालने में आपको किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं होगा, अन्यथा आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
अगर दोस्तों आपको लगता है कि आपके पीएफ अकाउंट में कोई डिटेल गलत अपडेट है तो आप तुरंत ही ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म भर सकते हैं। आप ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म ऑनलाइन भी भर सकते हैं अपने uanportal पर जाकर, या अपने कंपनी से कहकर भी उनसे joint declaration form online submit करवा सकते हैं। इन बातों को आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। और दोस्तों एक बात और है कि आप अपना पीएफ का पासबुक समय समय पर ज़रूर चेक करते रहे और इसमें ज़रूर जाकर देखें कि आपका पीएफ कंटिन्यू जमा हो रहा है या नहीं हो रहा है, या आपकी कंपनी जो पीएफ जमा कर रहा है उसमें किसी प्रकार का कोई गड़बड़ी तो नहीं आ रहा है। अगर कोई गड़बड़ी आ रहा है तो आप तुरंत ही अपनी कंपनी से इसकी शिकायत करें। साथ ही दोस्तों आप EPFO से भी इसकी शिकायत कर सकते हैं, जिससे कि आने वाले टाइम में आपके साथ कोई समस्या क्रिएट ना हो। जब भी दोस्तों आप किसी कंपनी में काम करते हैं और उस कंपनी को छोड़कर दूसरी कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आप लोगों को अपना पुरानी कंपनी का पीएफ का पैसा नई कंपनी में ट्रांसफ़र ज़रूर करा लेना है। अगर आप विड्रॉवल कर लेते हैं दो महीना गैप देकर तो ठीक है, अगर विड्रॉवल नहीं करते हैं तो आप लोगों को नई कंपनी में ट्रांसफ़र ज़रूर कर लेना है। इससे क्या होगा कि आपके पुराने कंपनी का पीएफ और पेंशन का पैसा नई कंपनी में जुड़ जाएगा और पुरानी कंपनी के साथ नई कंपनी के दोनों पीएफ के पैसों पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा। एक प्रॉब्लम और भी आता है कि बहुत सारे पीएफ मेंबर के पास एक से अधिक uan नंबर है। ऐसे में दोस्तों आप लोग क्या करना है, आपके पास जो लेटेस्ट uan नंबर है उस uan नंबर में आपके पुराने में uan नंबर को मर्ज कर लेना है, जिससे ये होगा कि आपके पुराने कंपनी में जितने भी पैसे पड़े हुए थे वो सभी पैसे एक uan में इकट्ठा हो जाएगा। और दोस्तों एक बहुत ही ज़रूरी बात है जो आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा कि अगर आपके पीएफ अकाउंट में नॉमिनी ऐड नहीं है, ई नॉमिनेशन नहीं है, तो सबसे पहले आप लोग को ई नॉमिनेशन ज़रूर कर लेना है। ई नॉमिनेशन आप लोग किस प्रकार से करना है, आप लोग कहीं जाने की जरूरत नहीं है, हमारे चैनल पे आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा और टेलीग्राम पे भी वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग वीडियो देखकर घर बैठे हुए पाँच मिनट में खुद से अपना नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। साथ में uan नंबर कैसे एक्टिवेट करते हैं ये भी, और साथ में केवाईसी कैसे करते हैं, इसकी वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों इन गलतियों से आप लोग को बचना है। अगर आप लोग पहली बार किसी नो-, कंपनी में नौकरी पर लग रहे हैं या आप लोग नौकरी कर रहे हैं तो आप लोगों को इन गलतियों को ज़रूर तो इन गलतियों से आप लोगों को ज़रूर बचना है, ताकि आने वाले टाइम में आप लोगों को पीएफ का पैसा विड्रॉल करने में किसी प्रकार का कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो एक परसेंट भी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि अगर वो लोग भी किसी नई कंपनी में ज्वाइनिंग करने के लिए जा रहे हैं या वो पहले से किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो उनको भी इसके बारे में जानकारी हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।